Now we will discuss hypothetical dilemmas. Hypothetical dilemmas असल में मॉरल रीजनिंग या मॉरल जजमेंट को असेस करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। कोलबर्ग ने भी ऐसे डिलेमास बनाए और और बहुत से ऑथर्स ने भी बनाए। अब देखिए ये है क्या। It is a situation in which two moral principles conflict with one another. दो ऐसी सिचुएशंस पेश की जाती हैं हमारे पार्टिसिपेंट को या सब्जेक्ट को जो बिल्कुल अलग अलग, यानी उसमें आप क्या रिएक्ट करेंगे, आप सही की तरफ जाएंगे या आप गलत की तरफ जाएंगे, उन दोनों में से किस चीज़ का इंतखाब करेंगे। Fictional or hypothetical dilemmas of this kind are often used to assess the moral beliefs or moral reasoning skills of individuals, also called a moral dilemma. तो अब जब असेस करना होता है हमने कि भाई कितनी अखलाकियात इस शख्स के अंदर पैदा हो चुकी हैं, तो वो उस डिलेमा में उसको डिफरेंट ऑप्शंस दी जाती हैं। अब वो देखता है कि कौन सी ऑप्शन उसको सूट करती है और हम उसकी इस सिलेक्शन से जांच जाते हैं कि वो कौन से मरहले तक या कौन सी स्टेज तक पहुंचा है। For each of the hypothetical dilemmas, the subject first makes a response to each of the X's on a seven point scale. अब ये एक्स जो है ये एक ऑप्शन है, कोई भी एक ऑप्शन। जब हम उसको डिलेमा सुनाते हैं और फिर उसके बाद उससे उसको कुछ उसके हल देते हैं कि भाई कौन सी सिचुएशन में आप कौन सा एक्ट करेंगे, किस तरह से अमल करेंगे। इन एक्सेस में से वो सम, जिसको मुनासिब समझता है उसके बारे में बताता है या उसको टिक करता है। Examples of the dilemmas are a lost bag, the sinking boat, a doctor's dilemma. ऐसे बहुत से डिलेमास हैं, ऐसी कॉन्फ्लिक्टिंग स्टोरीज हैं जिनकी मदद से आप दूसरे लोगों से पूछ सकते हैं कि वो अखलाकियात की कौन सी स्टेट में है। इसमें एक दिलचस्प जो स्टोरी है जैसे लॉस्ट बैग, कि भाई कोई अगर आप जा रहे हैं और अचानक आपको पैसों से भरा हुआ बैग मिलता है, उसमें बहुत सी रकम है, तकरीबन एक लाख डॉलर के करीब, तो क्या आप उसको रख लेंगे या उसकी कंपनी को वापस करेंगे कि उसके ऊपर लिखा हुआ है ये किसी बहुत बड़ी कंपनी की मलकियत है। अब वो पूछते हैं कि कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिसकी वजह से आप इसको रख लेंगे। मसलन ये कि आपने किसी से बहुत सा कर्ज लिया हुआ है और अगर आप वो नहीं देते तो वो आपको पकड़ लेंगे, गिरफ़्तार कर लेंगे। दूसरी सिचुएशन ये है कि आप खुद बड़े बीमार हैं, आपको कोई ऐसी बीमारी है कि जिसका इलाज उस पैसे के बगैर मुमकिन नहीं और अब तक आप सोच रहे थे कि या तो मैं मर जाऊंगा या मेरा इलाज होगा, तो अब अब वो पैसे रखेंगे कि नहीं। फिर ये कि क्या यही सूरत हाल आपके पेरेंट्स के साथ है, आपकी वालदा को बड़ी तकलीफ़ है, वो बड़ी बीमार हैं, तो क्या आप उनके लिए ये पैसे रख लेंगे। फिर ये कि हो सकता है आप किसी बाहर के इदारे में दाखिला लेना चाहते हैं और वहाँ पे सिवाय इन पैसों के और कोई पैसे आपके पास है नहीं, वो बड़ी आपकी एम्बिशन है, तो क्या फिर आप ये पैसे रख लेंगे। तो इस तरह से मुख्तलिफ सिचुएशंस उनको दी जाती हैं कि दोस्त को प्रेफर करते हैं, पेरेंट्स को प्रेफर करते हैं, अपनी एस्पिरेशंस को। बल्कि एक ऑप्शन तो ये भी है कि आप बड़ी लग्जूरियस गाड़ी लेना चाहते हैं तो क्या आप ये पैसे रख लेंगे।
इसी तरह सिंकिंग बोट में ये होता है कि एक बोट में एक आप हैं और दूसरा मुख्तलिफ़ शख्सियात को रिप्लेस किया जाता है कि कश्ती जो है वो डूब रही है, इस तरह से डूब रही है कि या आप बचेंगे या वो बचेगा या दूसरा साथी बचेगा। तो क्या आप ऐसी कुर्बानी देंगे किसके लिए? अगर वो छः साल का बच्चा है तो क्या आप उसकी ज़िंदगी के लिए कूद जाएंगे? वो कोई बहुत नोबल प्राइज़ रखने वाला बड़ा मशहूर साइंटिस्ट है तो क्या आप उसके लिए डूब जाएंगे? या कोई आपका करीबी दोस्त या बहन भाई है तो क्या आप उसके लिए कुर्बानी देंगे? तो वो ये देखते हैं कि मुख्तलिफ़ उम्र और मुख्तलिफ़ मरहलों के या स्टेजेस के लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ तरह के जवाब देते हैं। मसलन एक छोटा बच्चा जिसकी उम्र छः साल है, उसने ये जवाब दिया, उनको उससे ये पूछा गया कि क्या दूसरे कोने में एक रैबिट हो और आप रैबिट के बचाने के लिए कूद जाएंगे समंदर में या दरिया में? तो वो कहता है हाँ। वो पूछते हैं क्यों? कहता है रैबिट बड़ा मज़े का होता है, उसको रखने का मेरा बड़ा दिल करता है। अब वो ये नहीं सोच रहा कि वो नहीं होगा तो रैबिट भी नहीं होगा, लेकिन रैबिट में उसको इंटरेस्ट है। So the thing is that कि आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ये जांचने की कोशिश करते हैं कि आपके सब्जेक्ट का इस वक्त कहाँ तक अखलाकी मयार है। डॉक्टर्स डिलेमा में भी इसी तरह वो बताते हैं कि एक लड़की है जो बहुत अच्छी जगह पे है, बड़ी वेल सेटेड है, उसकी मंगनी भी हो चुकी है, लेकिन वो दूर दराज किसी विलेज में जाके लोगों की खिदमत करना चाहती है। अब वो चली भी जाती है, वहाँ खिदमत कर भी रही है, लोग उससे बड़े खुश हैं, लेकिन फिर उसको मुख्तलिफ सिचुएशन इसी तरह से ऑफ़र की जाती हैं कि अगर आपकी माँ बहुत ज़्यादा बीमार हो गया तो क्या छोड़ के आ जाएंगी, क्या वहाँ पे दहशतगर्दों का हमला हो गया है, वो थ्रेट में है आपका विलेज, तो क्या आप उसको छोड़ के आ जाएंगी? या इसी तरह अगर आप जिससे मंगनी हुई है वो कह देता है कि अगर आप मज़ीद वहाँ रही तो मैं आपसे शादी नहीं करूँगा, तो क्या आप छोड़ के आ जाएंगी? इस तरह मुख्तलिफ उसको सिचुएशंस दी जाती हैं। या आपके मुल्क को आपकी ज़रूरत है, सब जगह पे ताउन फैल चुका है, हालांकि ताउन उस गांव में भी फैल गया है, तो क्या बाकी लोगों को बचाने के लिए गवर्नमेंट के कहने पे आप वहाँ से आ जाएंगी? वो ये मुख्तलिफ स्टेजेस हैं जिसमें वो देखते हैं कि असल में देखना, चूँकि हाइपोथेटिकल है ना, सच में तो नहीं है, पर एक सिचुएशन क्रिएट की जाती है जिसमें ये देखा जाता है कि हमारा जो सब्जेक्ट है उसकी प्रेफरेंस क्या है, उसकी तरजीह क्या है।